Hey guys, welcome back to my channel. तो आज हमारे पास अनबॉक्सिंग करने के लिए है एक बोट का स्मार्ट वॉच, जिसको मैं फ्लिपकार्ट से परचेस किया था 199 रुपये में। इस वॉच को मैं पिछले कुछ दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, तो इसका जो ओवरऑल एक्सपीरियंस है वो आपके साथ मैं आज शेयर करूँगा, इसका अनबॉक्सिंग भी करूँगा, इसका रिव्यू भी दूंगा। तो हे गाइस, मैं हूँ शुभंकर, आप देख रहे हो T For Tech. तो don't waste of time, let's get started. Box को ओपन करने के बाद बॉक्स कंटेंट में आपको मिलता है पहले ही हमारा वॉच, तो इसको यहाँ से निकाल लेते हैं और इसको फ़िलहाल रखते हैं साइड में। देखते हैं बॉक्स में और क्या-क्या है। तो इसके अंदर इसको भी कोई काम का नहीं है, इसको भी हटा देते हैं। तो इसके अंदर मिलेगा पावर केबल चार्जिंग के लिए, बहुत ही सॉलिड क्वालिटी का है लगता है, ठीक है। इसको भी रखते हैं साइड में। और इसके अंदर आपको मिलेगा एक बहुत लंबा सा पुस्तक जिसमें आईपीएल के टीमों का ऐड दिया गया है, ठीक है। तो ये भी कोई काम का नहीं, इसको भी रखते हैं साइड में। यहाँ पे आपको मिलेगा यूज़र मैनुअल, बोट की तरफ से प्रोवाइड किया गया। और यहाँ पे मिलेगा क्यूआर कोड, जिसको स्कैन करके आप इसका ऐप डाउनलोड कर सकते हो। तो ठीक, और लास्ट में आपको मिलेगा इसके अंदर बोट के तरफ से दिया गया one year manufacturer warranty card. देख सकते हो आप, यहाँ पे लिखा गया है वन ईयर मैन्युफैक्चरर वारंटी, ठीक है। तो फिलहाल बॉक्स में यही था, तो इसको रख देते हैं साइड में और चलते हैं हमारे वॉच की तरफ। तो वॉच देख सकते हो आप, ये वॉच है जो मुझे ब्लू कलर में मिला है, ठीक है, जिसका बेल्ट क्वालिटी आई थिंक ठीक ठाक है, बढ़िया ही है। इसके साथ आपको मिलता है सॉलिड मेटल का बॉडी, ठीक है, इसको भी रखते हैं साइड में। एंड 1.3 इंचेस डिस्प्ले। यहाँ पे दिया गया है चार्जिंग स्लॉट, जो पूरा का पूरा मैग्नेटिक स्लॉट है। फटाफट से वॉच को बूट कर लेते हैं। तो यहाँ पे दिया गया है बटन, इसको प्रेस करके होल्ड कीजिएगा तो ये बूट हो जाएगा। तो फटाफट से कर लेते हैं बूट।
इसको प्रेस करते ही बोट का लोगो आ गया, उसके बाद हमारा वॉच ऑन भी हो गया। तो आप लोग देख सकते हो फ़िलहाल इसमें 44 परसेंट चार्ज है। कंपनी का दावा है कि एक बार फुल चार्ज करने के बाद वॉच आपका 20 से 25 दिन तक नॉन स्टॉप चलेगा। तो चलिए अब इस वॉच को ऐप के ज़रिए मोबाइल के साथ कनेक्ट किया जाए। तो ये है बोट का ऐप जो आपको प्ले स्टोर में मिलेगा, जिसका नाम है बोट प्रो गियर। तो आप फटाफट से जाके प्ले स्टोर और ऐप स्टोर में इसको फाइंड करके इसको डाउनलोड कर लीजिए। मैं फ़िलहाल डाउनलोड कर चुका हूँ, तो मैं इसको यहाँ से ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे राइट टू लेफ़्ट स्वाइप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर करना पड़ेगा। तो यूज़ now पे क्लिक करते हैं। उसके बाद इन लोगों का जो टर्म्स कंडीशन है उसको आप फटाफट से रीड कर लीजिए। उसके बाद एग्री पे क्लिक कीजिए। देन आपको आपका मोबाइल का ब्लूटूथ का परमिशन इस ऐप को देना पड़ेगा। तो सिंपली यहाँ पे कंटिन्यू करके अलाउ कर दीजिए। अलाउ करने के बाद लोकेशन मांग रहा है। देखिए यहाँ पे नाम आ गया स्ट्रॉम करके, तो यहाँ पे क्लिक कीजिए। और नहीं आता है तो यहाँ पे रिफ्रेश का ऑप्शन दिया गया है, आप वहाँ से रिफ्रेश करके भी आप फाइंड कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए मेरा कनेक्ट हो गया। तो कन्फर्म बाइंड डिवाइस, इस पर क्लिक कीजिए। अब वाइब्रेट कर रहा है, तो आप अपना अकाउंट यहाँ से बना लीजिए। तो मेल, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, तो ये सब पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, मैं इसको करके आपको दोबारा कंटिन्यू करता हूँ। तो सब इन्फॉर्मेशन एंटर करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो आप, मैं आज फ़िलहाल 76 स्टेप चल चुका हूँ। तो ये वॉच खाली देखने में है, ये एक मेडिकल किट है मेरे को लगता है। आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। मोबाइल को फ़िलहाल साइड में रखते हैं। मैं इस वॉच को एक मेडिकल किट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इस वॉच से आप यहाँ पे देख सकते हो, आप हार्ट रेट मॉनिटाइज कर सकते हो, ब्लड प्रेशर आप यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हो, ब्लड ऑक्सीजन, बहुत कुछ आप यहाँ पे देख सकते हो क्या क्या है इसमें। और यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड दिया गया है, आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो, run, walk, bike, hike, climbing, बहुत सारा बहुत सारा यहाँ पे फीचर्स दिया गया है।
और आप यहाँ से म्यूजिक भी कंट्रोल कर सकते हो, लाइक गाना और जो भी म्यूजिक प्लेयर आप यूज़ करते हो। और यहाँ पे सेटिंग्स पे जाके आप देख सकते हो, यहाँ पे डायलर आप चेंज कर सकते हो, आपकी मर्जी का आप यहाँ पे पर्सनलाइज्ड वॉच फेस कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो ये डिफ़ॉल्ट दिया गया है, तो इसको करके देखते हैं। तो इसको चेंज करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा इंडिया का फ्लैग आ गया, टाइम भी ठीक ठाक दिखा रहा है। और पीछे की तरफ यहाँ पे बहुत सारा सेंसर दिया गया है, आप देख सकते हो। काउंट कीजिए कितना है, फोर फोर सेंसर दिया गया है, आप देख सकते हो। इस सेंसर से ही आपका blood oxygen, blood pressure, heart rate ये सब मॉनिटर होता है। और चार्जिंग केबल की हम लोग बात करें तो ये पूरा मैग्नेटिक चार्जिंग केबल है, आपको बोल रहा था, ठीक है। यहाँ पे इसको ले जाएंगे तो यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा अपने आप, देख सकते हो। यहाँ पे आप उल्टा करके लगाओगे तो नहीं होगा, यहाँ पे देख सकते हो, ये देखो नहीं हो रहा ना। तो ओवरऑल मेरा जो एक्सपीरियंस है इस वॉच के साथ वो काफ़ी अच्छा है। तो मैं इसका बेस्ट Buying Link अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से परचेस कर सकते हो। तो इसका और भी इनबिल्ट फीचर्स है जो इस वीडियो में मैं कवर नहीं कर सकता, तो सेपरेट मैं और एक वीडियो में सब कुछ कवर कर दूंगा। तो बस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और आपका कोई सुझाव हो तो नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। फिलहाल मैं मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में किसी दूसरे नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।